हेलो दोस्तों वेल्कम बेक टू मैं चैनल तो दोस्तों अगर आपका रैबिड घर में कहीं भी पौटी कर देता है या आप उसके रहने के लिए जगा बनाना चाहते हैं तो आप ऐसे काटून का इस्तेमाल कर सकते हैं यह जहां से काट रहे से इसले तक वह आप 6 तरीके से काट रहे हैं वैसे ही आप यहाँ से काट अचाहिए सब्सक्राइब कि अख्樂 commission है responsabil कर दो किंगे देश्यों है ज्यादा तर रैबिट जो होते हैं वो घर के कोने के अंदर ही पौटी करते हैं या फिर बात्रूम करते हैं तो जहां पर आपका रैबिट ज्यादा तर बात्रूम कर रहा है या पौटी कर रहा है आपको उस जगा पे ही काटून को रखना है क्योंकि वो अपनी जगा नहीं ब करते हैं तो आपको जगह पर काटून को रख देना है तो काटून जो होता है दोस्तों यहाँ पर स्रफसक्त। यहाँ प्याँ प्रिट के से इसलो टीप लगाँद है कोए पर क्या आपको नियुका लिगाता हो California लगा देना है तो कर दो कर दो कि सेलो टीप लगाने के बाद दोस्तों सर्दियों की मौसम में आप चाहे तो इसमें कोई बिस्तर लगा सकते हैं जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूं कि हम याप एक चोटा सा गदा बनाया है यहां पर बच्चों के लिए जैसा होता है उसी तरीके से हमने याप गदिला बना आप चाहे न में आपको लगाहे हैं नंतर्व करने के लिए और आपको आपको चाहें सब्सक्राइब में प्रेखने के लिए kita रहे हैं इसके लबावा आप चाहे तो कोई पिंजडा भी रख सकते हैं क्यूंकि कई बार क्या होता है घर में बिल्ली या कुते इन सभी जानू होता है तो इसलिए आप चाहे तो एक बड़ा सा पिंजड़ा जो है वो मंगा सकते हैं रैबिट के रहने के लिए अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंदाए हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और बेल आपकों को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो